दोस्तों, आज की सुबह एक बहुत ही बड़ी अपडेट आई है आधार की तरफ से। आपको बहुत परेशानियाँ होती थी जब आपके आधार में नाम गड़बड़ हो या फिर डेट ऑफ बर्थ गलत हो और आपको चेंजेस कराना हो तो बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ता था। बट बहुत ही अच्छी खबर है और आधार की तरफ से बहुत ही बड़ी खबर है, चूँकि अब आप घर से ही अपने आधार कार्ड में नाम, डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस, पिता का नाम, पति का नाम, यहाँ तक कि आप सब कुछ लगभग आधार में घर से ही कर पाएंगे। बट इनको सब कुछ चेंजेस करने के लिए आपको कुछ लिमिटेशंस दी गई हैं, जिनके बारे में जानना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप इनके बारे में नहीं जाने, कुछ गलत कदम उठा लेते हैं, आपको नहीं पता है, तो फिर बाद में आपको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो हमने ये तो बता ही दिया है कि अब आप online कर पाएंगे, बट अब हम लिमिटेशंस की बात करते हैं कि आखिर क्या ऐसी लिमिटेशंस दी गई हैं आधार की तरफ से, जिनको अगर हम नहीं जानते तो हमारे लिए मुसीबत बन सकता है। तो गाइज़, मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले नेम, जेंडर और डेट ऑफ बर्थ, ये तीन चीज़ सिर्फ आप एक बार लाइफ टाइम, पूरी उम्र भर में एक बार ही चेंज कर पाएंगे। इसलिए आप जब भी किसी चीज़ को चेंज करना चाहें आप, चाहे वो जेंडर हो, डेट ऑफ बर्थ हो या फिर क्यों ना वो नेम हो, तो इनमें आपको सिर्फ एक ही बार समय दिया जाता है। इसलिए आप प्लीज़ आप सोच समझ के इनको चेंज करिएगा, क्योंकि अगर आप एक बार गलती कर दिए ना तो दोबारा आपको बहुत ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा, जितना कि आप पहले नहीं कर पा करते थे। तो ये तो ठीक है कि online हो रहा है, बट लेकिन अगर आप वहीं गलती कर जाते हैं और गलत कदम ले लेते हैं, आप बाय मिस्टेक से वापस से आप कुछ और करा देते हैं और आपको बाद में चेंजेस करने पड़ें, तो नेम, डेट ऑफ बर्थ और जेंडर, ये तीन चीज़ पूरी लाइफ में आप एक बार बदलवा सकते हैं। तो आप गलत कदम मत उठाइएगा, इस बात को विशेष ध्यान रखिए कि बाद में परेशान होना पड़े, ठीक। और आप ये भी बाद में मत कहिएगा कि आपने बताया नहीं था ऐसा कुछ, तो इसलिए मैं वीडियो में बिल्कुल क्लियर कर दे रहा हूँ। और दूसरी बात गाइस, एड्रेस की बात करें तो एड्रेस आप महीने में एक बार चेंज कर सकते हैं, आप कई बार चेंज कर सकते हैं, पर महीने में शायद एक ही बार कर सकते हैं। तो एड्रेस में तो प्रॉब्लम नहीं होगी, वो एक महीने वेट कर लेंगे तो आपका नेक्स्ट एड्रेस आप कर वहाँ पे सेव कर पाएंगे। लेकिन नेम, डेट ऑफ बर्थ और जेंडर वगैरह एक ही बार कर सकते हैं, इसलिए इसमें विशेष ध्यान दीजिएगा। मैं इसी बात को बार बार इसलिए दोहरा रहा हूँ ताकि आप ये गलती बिल्कुल भी ना करें, ठीक। दूसरी बात गाइस, मैं आपको बता दूँ कि आधार में एक समस्या और है। अगर आप online एड्रेस या फिर कुछ भी चेंज करना चाहते हैं, पहली बात तो यहाँ से आप डेमोग्राफी मतलब फ़ोटो और बायोमेट्रिक्स वगैरह नहीं अपडेट कर सकते। उसके लिए आपको मशीन भी चाहिए होता है और फिंगरप्रिंट वगैरह चाहिए होता है। बट यहाँ पे से आप घर से फ़ोटो और फिंगरप्रिंट वगैरह, फिंगरप्रिंट का मतलब फिंगर वगैरह नहीं अपडेट कर सकते, इससे रिलेटेड कोई काम नहीं कर सकते। लेकिन हाँ, नेम, डेट ऑफ बर्थ और जेंडर, पिता का नाम, पति का नाम, एड्रेस, ये सब online है, अभी आप online ही चेंज कर सकते हैं। बट इसके लिए भी एक शर्त है कि आपके आधार से आपका फ़ोन नंबर लिंक होना चाहिए। जब तक आपके आधार से आपका फ़ोन नंबर लिंक नहीं होगा तो आप ये सब बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे घर से, आपको आधार सेंटर पर जाना ही होगा। इसलिए आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि कितना डिमांड है कि फ़ोन नंबर आपका आधार से लिंक होना चाहिए, ये भी बहुत ज़रूरी होता है। अगर आपका नहीं लिंक है तो आप ज़रूर लिंक करा लीजिए किसी भी कीमत पर। आप समय दे के, चूँकि आगे हो सकता है और कुछ आपको ऑफ़र दिया जाए, बाद में हो सकता है प्रॉब्लम हो कराएँ आप, इसलिए आप आधार नंबर अपना जो है आप आधार नंबर से फ़ोन नंबर लिंक करा लीजिए। और मैं आपको बता दूं गाइज़ कि अब आप बिना प्रूफ, बिना एड्रेस प्रूफ के भी आप एड्रेस चेंज कर सकते हैं। और हाँ गाइज़, मैं आपको बता दूं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग न्यूज़ है जो कि आपको नहीं पता होगा शायद, बिना एड्रेस प्रूफ के। देखिए, अगर आप कुछ एड्रेस से रिलेटेड चेंजेस करवाएंगे या फिर कुछ निवास वगैरह बनवाते हैं तो आपको एक आईडी देना होता है जिसमें ये साबित हो कि आप इसी के निवासी हैं। लेकिन आधार एकमात्र ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसमें अगर आपको एड्रेस चेंज कराना है ना, आपको किसी भी डॉक्यूमेंट की ज़रूरत ही नहीं होगी। आपका फ़ोन नंबर अगर आपके आधार से लिंक है तो आप पहली बात online कर पाएंगे, दूसरी बात वहाँ पे वेरीफायर की ज़रूरत होती है। वेरीफायर कोई भी बन सकता है, आपका दोस्त, आपके फैमिली में से कोई बन सकता है, परिवार कोई बन सकता है, भाई बहन कोई भी बन सकता है वेरीफायर, वहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। और मैं आपका पर्सनल एक्सपीरियंस आपको बताऊँ ना, तो मैंने खुद भी चेंज किया है। मैंने अपने फैमिली में एक, एक लोग का चेंज किया है और ख़ुद ही मैं वेरीफायर बन गया था और वैलिडेशन लेटर भी मुझे आया था, मैंने सक्सेसफुली अपडेट भी कर लिया है, हो गया है। तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है गाइस, आपको ना तो कोई एड्रेस प्रूफ देना होता है, कुछ भी नहीं देना होता है, सक्सेसफुली आप चेंजेस कर सकते हैं। तो गाइस आधार से रिलेटेड यही न्यूज़ थी, मुझे लगा आपको बताना चाहिए। अब हमने तो अपना फ़र्ज़ अदा कर लिया है, अब आपकी बारी है। वीडियो को लाइक कर सकते हैं आप अगर पसंद आया हो। साथ ही आप हमसे जुड़ने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इसी तरह के नए और इंटरेस्टिंग वीडियो मैं हमेशा आपके लिए लाता रहता हूँ। तो गाइस तब तक के लिए विदा लेते हैं, मिलते हैं किसी नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय। बट हाँ, जाते जाते मैं आपको बता दूं, अगर आपका कोई सुझाव है कमेंट में आप ज़रूर बताइएगा, या फिर कोई क्वेश्चन हो, प्रश्न हो, ज़रूर बताइएगा कमेंट में लिख के, हम उसका रिप्लाई एक दिन के अंदर अंदर करेंगे। चूँकि हमारे चैनल की खासियत है कि आपको हर एक कमेंट का जवाब दे दिया जाता है एक दिन के अंदर अंदर। ठीक, अगेन बाय, गुड बाय।